So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ आईएमपी शेयर्स की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल The Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ निफ्टी बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स आपको मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट जरूर करना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। वीडियो की शुरुआत करेंगे एचएएल के साथ। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की अगर हम बात करें तो काफ़ी कुछ रिकॉर्ड्स आज ब्रेक किए हैं। कल जो लेवल्स हमने डिस्कस किए उन लेवल्स के हिसाब से स्टॉक ने परफॉर्मेंस यहाँ पर दी, प्लस यहाँ पर जो न्यूज़ का इम्पैक्ट पड़ा है वो काफ़ी बेहतरीन रहा है और इसने रिकॉर्ड ब्रेक कर दिया है। तो कौन से रिकॉर्ड की हम बात कर रहे हैं और कौन सी न्यूज़ की वजह से स्टॉक आगे बढ़ा है तो हम, हम देख लेते हैं। एचएएल में आज की क्लोजिंग की अगर बात करें तो 5530 रुपीज़ के लेवल पे इसने क्लोजिंग दी। रिटर्न्स की बात करें तो 329.45 रुपीज़ के अराउंड तक के बेहतरीन रिटर्न स्टॉक में हमें देखने को मिले हैं। 6.33% के बिहाफ पर शेयर में काफ़ी अच्छी बढ़त हमें देखने को मिल जाती है और उम्मीद है कि आगे भी कुछ ऐसी ही रैली देखने को मिलेगी, क्योंकि पाँच दिनों में स्टॉक ऑलमोस्ट यहाँ पर छः सौ रुपये से भी ज़्यादा के रिटर्न दे चुका है। यानी हर दिन अगर देखिए स्टॉक एक सौ बीस रुपये से ज़्यादा बढ़ रहा है तो एक बड़ी चीज़ है। और इसका ऑल टाइम हाई पे अगर आप एक नज़र डालो तो इसका ऑल टाइम हाई है five thousand five hundred and sixty seven rupees और जो इसका आज का हाई है वो भी आप देखोगे तो five thousand five hundred and sixty seven rupees. यानी अगर देखें नए ऑल टाइम हाई को ब्रेक कर दिया है और अभी एक नया ऑल टाइम हाई स्टॉक ने क्रिएट किया है, जो काफ़ी बड़ी बात है। और जेफरीज की ओर से जो 12% का अपसाइड का मोमेंटम आ सकता है, जो ये चीज़ कही गई थी लास्ट फाइव डेज में 12% तो ऑलरेडी अप हो चुका है। आज अगर देखें 6% का अपसाइड का मोमेंटम है और वही अगर देखें जेफरीज का मानना है कि स्टॉक पाँच हज़ार सात सौ पच्चीस रुपये के अराउंड तक के लेवल्स को अचीव कर सकता है और वो ईजी तरीके से होता हुआ हमें नज़र आने वाला है आने वाले टाइम में। और यहाँ पर अगर आप देखोगे न्यूज़ काफ़ी हद तक आ, एक तगड़ा इम्पैक्ट डाल रही है स्टॉक के ऊपर। जो पचास हज़ार करोड़ का जो ये टेंडर है, जो यहाँ पर अगर देखिए defence ministry place tender for attack choppers worth rupees fifty thousand crore to H A L. कल ही हमने बात की थी लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर्स का यहाँ पर टेंडर दिया है एचएएल को, जो काफ़ी बड़ी बात है। और जब defence ministry has given state on Hindustan Aeronautics Limited HAL और tender worth around fifty thousand crore To procure light combat helicopter LCH, the largest single order given for acquisition for choppers to an Indian company. तो ये काफ़ी बड़ी चीज़ है और इसमें से अगर देखें इंडियन आर्मी को ये कुछ इनमें से अगर देखा जाए तो 90 प्लस चॉपर्स दिए जाएंगे इंडियन आर्मी को और 66 प्लस चॉपर्स दिए जाएंगे यहाँ पे, अ, जो एयरफोर्स है, इंडियन एयरफोर्स है, उन्हें भी यहाँ पर ये चॉपर्स दिए जाएंगे। तो ये काफ़ी बड़ी अनाउंसमेंट, अ, देखा जाए तो की जा रही थी और इसी वजह से अगर देखोगे तो स्टॉक में एक बड़ा रिटर्न हमें देखने को मिला, एक बड़ी रैली हमें देखने को मिला। और यही नहीं, एच एल ही नहीं, दूसरे स्टॉक्स भी आज बड़े हैं। और वही बात करें अगर बी एल की, तो बी एल की भी अगर हम बात करें भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड की, तो तीन सौ अठारह रुपये पच्चीस पैसे के लेवल पे इसने क्लोजिंग दी। आठ रुपये पैंसठ पैसे के अराउंड स्टॉक में काफ़ी अच्छी बढ़त देखने को मिलती है। पाँच दिनों की बात करें तो अट्ठाईस रुपये शेयर ऑलरेडी बढ़ चुका है। और यहाँ पर अगर देखें कुछ इंपॉर्टेंट टारगेट्स यहाँ पर बड़े फर्म्स की ओर से दिए जा रहे थे। कल हमने बात की थी एक फर्म की ओर से चार सौ रुपये के अराउंड तक का टारगेट दिया जा रहा था और वह भी अगर देखा जाए संजीव भसीन की नज़र में ये शेयर है। बी एल संजीव भसीन की ओर से रिकमेंड किया जा रहा है। और वही अगर देखें यहाँ पर during, uh, ex-, exclusive conversation with E T Now Swadesh Rahul Shah of Motilal Oswal Financing Service has called the stock his top pick ahead a budget. तो यहाँ पर अगर देखें बजट से पहले इन्होंने इसे यहाँ पे अगर देखें पिक किया तीन सौ सात रुपये के अराउंड राउंड अगर आप देखोगे तो यहाँ पर, अ, करंट प्राइस है और रिकमेंड किया है इन्होंने बाय करने के लिए और तीन सौ पचास का टारगेट इनकी ओर से दिया जा रहा है। और ये बड़ी चीज़ हमें यहाँ पर देखने को मिल जाती है। और वही अगर देखें संजीव भसीन की भी नज़र इस पर्टिकुलर शेयर पे ऊपर है। संजीव भसीन ऑन भारत इलेक्ट्रॉनिक्स, बिल्कुल संजीव भसीन का भी जो टारगेट प्राइस है वो है तीन सौ पचास रुपये का। बिल्कुल यहाँ पर अगर देखें संजीव भसीन का भी यही मानना है कि यहाँ पर तीन सौ पचास के अराउंड तक ये जा सकता है। तो एक बड़ी चीज़ यहाँ पर हमें देखने को मिलती है। तो ओवरऑल आप बी ए एल को भी ऊपर भी पॉजिटिव रह सकते हो। बी ई एल में भी यहाँ पर एक बड़ा मोमेंटम आने वाले टाइम में हमें देखने को मिल सकता है। और वही अगर हम बात कर ले तो एक स्टडी से रिवील हुआ है कि दो हज़ार पच्चीस तक यहाँ पर काफ़ी बड़े प्लान देखने को मिल रहे हैं। अ, इंडियन, अ, डिफेंस की ओर से। डिफेंस सेक्टर जो है इसमें काफ़ी बड़े प्लान्स देखने को मिल रहे हैं। बिल्कुल यहाँ पर अगर देखें, और recent study suggest, suggest that a streamlining foreign uh, foreign direct investment F D I, enhancing research and development R and D and boosting manufacturing, uh, capabilities could help India reach its U S D five billion dollar defence export दो हज़ार चौबीस दो हज़ार पच्चीस तक पाँच बिलियन डॉलर तक डिफेंस एक्सपोर्ट्स को ले जाने की बड़ी प्लानिंग यहाँ पर है। तो ये काफ़ी बड़ी चीज़ है जो आत्मनिर्भर भारत को लेकर डिफेंस मिनिस्टर की ओर से जो स्टेटमेंट दिया गया, एज ए डिफेंस मिनिस्टर उन्होंने चार्ज संभाला राजनाथ सिंह जी ने, तब से यहाँ पर अगर देखें डिफेंस सेक्टर में कंटिन्यूसली ग्रोथ नज़र आ रही थी। ये चीज़ हमने पहले भी डिस्कस की थी और इन्हीं सब चीज़ों का एक तगड़ा इफेक्ट भी स्टॉक के ऊपर पड़ा है और यही रीज़न है कि कंटिन्यूसली अगर आप देखोगे इन पर्टिकुलर शेयर्स में आज बढ़त देखने को मिलती है। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स ने रिकॉर्ड तो ब्रेक कर दिया है। साथ ही अगर हम बात कर ले बीडीएल की तो बीडीएल में भी आज बड़ी रैली आई, हालांकि अपने ऑल टाइम हाई के नियर स्टॉक ट्रेड यहाँ पर कर रहा है, बट जल्दी इस लेवल को भी अचीव करेगा और स्टॉक में आज भी एक बढ़त रही। साथ ही बात करें यहाँ पर कोचिन शिपयार्ड की तो कोचिन शिपयार्ड ने भी अगर देखा जाए दो सौ बारह रुपये तक के रिटर्न दिया है। दो हज़ार तीन सौ चौंतीस रुपये का इसका ऑल टाइम हाई है और इसने आज ही अपना ऑल टाइम हाई क्रिएट किया है, देख सकते हो दो हज़ार तीन सौ चौंतीस रुपये। अब बात करें अगर पारस डिफेंस की तो पारस डिफेंस का हाई अगर आप देखो तेरह सौ अट्ठासी रुपये पच्चीस पैसे है। आज ही का लेवल है ये, आज ही का इसने हाई बनाया है नया तेरह सौ अट्ठासी रुपये। तो आज भी इसने अगर देखें नया हाई ब्रेक कर दिया है। साथ ही बात करें मेजागॉन डॉक शिप बिल्डर्स की तो यहाँ पर अगर देखें दो चार हज़ार दो सौ उन्नीस रुपये का इसका हाई है और यही ये हाई इसने आज बनाया है चार हज़ार दो सौ उन्नीस रुपये। तो यहाँ पर अगर देखें सिर्फ एच एल नहीं दूसरे डिफेंस स्टॉक्स में भी एक बड़ी रैली आई है, बट रैली तभी आई है जब एच एल में एक बड़ा टेंडर पास हुआ है, तो एक काफ़ी बड़ी चीज़ है। अब बात करते हैं एच एल में जो लेवल हमने डिस्कस किए थे उसके हिसाब से स्टॉक किस तरीके से परफॉर्म करता हुआ नजर आया। ये है बैंक निफ्टी के लेवल्स जो हमने हमारे टेलीग्राम चैनल पे अपडेट किए थे, जाकर एक बार चेकआउट कर सकते हो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में। अब बात करें अगर यहाँ पर एच एल की तो एच एल में बिल्कुल एक बड़ा जंप हमें देखने को मिला है। स्टॉक्स में अगर आप देखोगे काफ़ी बड़ी रैली देखने को मिली, हालांकि उसके बाद थोड़ा साइडवेज रहा, आ, बट शेयर में अगर आप देखो, एक मिनट गाइस, बट बाद में शेयर में अगर आप देखोगे तो थोड़ा साइडवेज मोमेंटम देखने को मिला। यहाँ पर हमने कल ही इस रेंज के बारे में डिस्कशन किया था और जो लेवल्स हमने डिस्कस किए थे उन सारे लेवल्स को इसने ब्रेक कर दिया। यहाँ पर एच एल की अगर हम बात करें तो बिल्कुल साइडवेज था और साइडवेज जब जब मैंने बोला है कि यहाँ पर जब जब ये साइडवेज मोमेंटम बना है तब एक बड़ा गैप अप हुआ है, क्योंकि यहाँ पर थोड़ा हम पीछे चले तो यहाँ पर आप देख सकते हो साइडवेज मोमेंटम, फिर गैप अप हुआ, साइडवेज मोमेंटम रहा, ब्रेकआउट के बाद एक बड़ा मोमेंटम आया। तो ऐसी रैली हम पहले देख चुके हैं, पहले हम यहाँ पर देख चुके हैं और एग्जैक्टली आज भी वही पॉइंट हमें देखने को मिला है। कल भी पॉजिटिव आप रह सकते हो, कल के लिए भी यहाँ पर अगर देखें अच्छे लेवल्स बनते हुए नजर आ रहे हैं। यहाँ पर अगर आप देखोगे कहीं ना कहीं एक ब्रेकआउट का सीन स्टॉक में कल भी क्रिएट हो सकता है। यहाँ पर अगर देखिए प्रॉपर फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न के साथ साथ एक फॉलन फ्लैग टाइप पैटर्न भी आप इसे कंसिडर कर सकते हो। इस फॉलन फ्लैग टाइप पैटर्न का अगर ब्रेकआउट आगे मिलता है तो स्टॉक में यहाँ से एक बड़ी रैली आ सकती है। बिल्कुल फॉलन फ्लैग टाइप पैटर्न का ब्रेकआउट अगर मिला तो स्टॉक में कंटिन्यूसली एक बड़ी तेज़ी हमें देखने को आगे मिलने वाली है, तो इस पॉइंट के ऊपर आपको ध्यान देना चाहिए। बात करें अगर बी ई एल की तो बी ई एल में भी आप क्लियरली देख सकते हो स्टॉक यहाँ पर डाउन साइड की ओर से अगर देखोगे एक सपोर्ट लेता हुआ नजर आ रहा है और कहीं ना कहीं ये साइडवेज है।
एक बड़ी रैली बता के हुए साइडवेज चल रहा है और इस रेंज को अगर ये ब्रेक करता है तो और एक बड़े हाई यहाँ पर लग सकते हैं। और जो चीज़ मैंने कल कही थी कि यहाँ पर अगर देखिए राइजिंग वेज टाइप चैनल के ऊपर ध्यान रखो, ब्रेकआउट अगर मिलता है तो एक बड़ी रैली आएगी आएगी और एग्जैक्टली वो पॉइंट हमने आज देख भी लिया। स्टॉक में एक बड़ी रैली हमें देखने को मिली है। बिल्कुल एक स्प्लिट शेयर को हम डिस्कस करेंगे। स्टॉक स्प्लिट शेयर है टेन टू वन का स्प्लिट इसने अनाउंस किया। आ, बात कर रहे हैं नंदन डेनिम की, तो बिल्कुल इनकी ओर से अगर देखें स्टॉक स्प्लिट का अनाउंसमेंट कर दिया गया है। तो एक बड़ी चीज़ यहाँ पर हमें देखने को मिलती है और बिल्कुल यहाँ पर अगर देखें स्प्लिट का बेनिफिट आपको मिलने वाला है और बिल्कुल यहाँ पर स्टॉक के ऊपर भी आप अपनी नज़र बनाए रख सकते हो। तो ओवरऑल काफ़ी कुछ चीज़ें हमने डिस्कस कर ली है शेयर्स को लेकर। I hope video आपको हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हो तो इनका एनालिसिस कर लेना। साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी।